हेलो स्टुडेंट्स हुँछु सावल्यासर अने मारी यूट्यूब चेनल सावल्यासर केमेश्ट्री ट्रेनर मा आपनू स्वागत छे मिध्यार्थिमित्रों 11th केमेश्ट्री नू चेप्टर तत्वों नू वर्गी करणने गुणधर्मुमा आवर्तिता जेना जेडबली नीट नो आ टीटील 5 लेके टेबल टॉप लेक्चर 5 छे आ लेक्चर मा आपने पर्माणिय कद मा आवर्तिना तत्वों माटे अपवाद जेने अंतर्गत आपने संक्रांती तत्वों नी स्रेणी माटे नू अपवाद अने लेंधे नोडी संको चन आप ये अंतर्ण उर्जा एटले के आएनिकर्ण एंथाल्पी तेमाज तेने अंतर्गत आएनिकर्ण उर्जा ने असर करना रा परिबढ़ोवी से अभ्यास करीशू टीटील 4 एटले के लास्ट लेक्चर जे छे एमां आपडे पर्माणिय स्पीसीज नी त्रिज्या जेमां सहसाय पर्माणिय स्पीसीज ना कद तेमाज पर्माणिय त्रिज्या ने असर करना रा परिबढ़ोवी से अभ्यास करेलो तो आ लेक्चर मां आपडे आगल वदी टाइटल जे पर्माणिय कद मां आवर्त ना तत्व माटे अपवाद अथवा तो आवर्त ना तत्व माटे पर्माणिय कद मां अपवाद एमा पहलू मथालू छे संक्रांती तत्व नी श्रेणी माटे विध्यार्धी मित्रो आपडे आ बाबत ने जानिये छीए आवर्त अने समू समू मा उपर्त नीचे आवर्त मा डाबी थी जमनी तरब आप बे दीशा हो एवी छे के जेमा तत्व ना पर्माणू क्रमांक वद से आवर्त मा डाबी थी जमनी तरब जहिए तत्व ना पर्माणू क्रमांक वदे एम पर्माणू त्रिज्या कटे समू मा उपर्ती नीचे आविए पर्माणू क्रमांक वदे तें पर्माणमिय त्रिज्या वदे लास्ट लेक्चर मा आपणे आ बाबत ने समझावी चुक्या छी आवर्त माँ डाबी थी जमनी तरब जहिये पर्माणू क्रमाक वदें पर्माणमिय तृज्या घटें एना माटे नू कारण એકજ આવર્તનો તતવ જે છે એની બાહયતમ કક્ષા નો કરમ સમાન હય एटले केंद्र थी 22 वाहितम कक्षा मां इलेक्ट्रोणनी संख्या वदे एम केंद्र प्रत्ते नुँ आ करशन वधतु जशे अने केंद्र प्रत्ते नुँ आ करशन वधतु जाए Bennett कक्षा नु संकोचन धतु जाए अने ते थी परमाणियेती जया गडती जाए આ वाद थही आवर्त मां डाबीथी जम्री तरव जटा समुमा उपर्थी नीचे तरव हागिए तो समुमा उपर्थी नीचे तर oxygen पागिए 9 तत्व ए 9 आवर्त नो तत्व छे एकले जहिं जहिं तत्व नो परमणूर प्रमान्क वदे एम बाहेतम कक्षा नो क्रम वदे जिमके आ केंद्र छे बाहेतम कक्षा नो क्रम ए क्रम सह वदे एम केंद्र थी बाहेतम कक्षा नो अंतर वदे केता पर्माणियत रिज्या वदे आ बाबत जे छे ए बाबत ए सामान्य बाबत छे अथवा तो ए रेग्यूलर बाबत छे नियम ગেફ્લે આપણે અપવાદ રુપ જે બાબત છે એનો અભ્યાષ્ जोवा मले छे ए आपने उदार्ण थी समझी सु लख्यू छे दातला तरीके प्रथम संक्रांती स्रेणी विज्यारती मित्रों प्रथम संक्रांती स्रेणी एटले एने 3D स्रेणी केवाई के जे तत्वो ना अंतिम इलेक्ट्रों 3D कक्षक मा भराई छे ए तत्वो ए डी विभागनी प्रथम स्रेणी नी अंदर ए गोठवाई छे अने एने 3D स्रेणी अथ्वा प्रथम संक्रांती स्रेणी ना तत्वो तरीके उलख्यामा आवे छे तो प्रथम संक्रांती स्रेणी ना तत्वो माटे कद नी आवी अनियमित्ता जे उपरवाद थाई रही छे एवी कद नी अथ्वातो परमाणी अत्री ज्यानी अनियमित्ता नीचे मुझब समझावी शकाए तमें जोई शको जो स्केंडियम, टीतेनियम, वेनेडियम, क्रोमियम, मैंगेनीज, आयन, कोबाल्ट, निकल, कौपर अने जिंक आ दस तत्वो ए थीडी स्रेणी ना एटले के प्रथम संक्रांती स्रेणी ना तत्वो छे हवे, एमा कया प्रकारे पर्माण्मिय त्रिज्या आथ्वा पर्माण्मिय कद नी अनियमित्ता जोवा मले छे वास्तव मां तो आवुज होँ जुए के स्केंडियम थी जींक सुधी जाओ एकले क्रमसह तत्वोना पर्माण्मिय त्रिज्या अथ्वा तो कद ए घटता जवा जुए काणके आवर्तमा डाबी थी जमनी तरब जहिए तो पर्माण्मिय त्रिज्या घटे ए सामान्य वलन छे परन्तु अहीं एमा जे अपवाद जोवा मले छे ए अपवाद विसे आपड़े समझी रहा छिए तो तमें जोई शको छो प्रथम पांच तत्वो स्केंडियम तीटेन लाएन क्या आउलस एको थे एकले घटेने क्यों कोबाल्ट अने निगवास लेख अपड़े ना Zeीक-पयंद कद वदे छे एवु दर्षावामा आव्यू छे जे पण एनू अप्वाद अथवातो अनियमित वलन छे विद्यार्थी मित्रों अहीं आपने लख्यू छे के स्केंडियन थी मेंगेनिस सुधी कद घटे छे तो नियमित वलन छे एफी, सीओ, एना कद लगभग समान रहे छे कौपर नी सापेसे जिंकनू कद वद्यू तो आजे पांच तत्व माटे जे कई गुणधर्म जोवा मले छे पर्माणमिय त्रिज्या आत्वा पर्माणमिय कद ना संदर्मा तो ए लाक्षनिक्ता जे छे ए अपवाद लाक्षनि मित्रो आवू थवा माट्टे नूझे कारण छे ए कारण हवे आपणे समझी लेए तो तमें जोई शको जो के जहां कद घटे छे कद लगभग अचल रहे छे अने कद वधे छे ए त्रणे त्रण स्थानू पर आपणने आ बे परिबळो असरकारक केंद्रिय विजभार अन आदो छे तो टीटीएल 3 ृटीएल 3 मां आपणे स्क्रीणिंग असर अने असरकारक केंद्रिय विजभार विशे पण्या चिये ए तीटीएल 3 आपणे रिवाइज करी लेवो जी ये याद राखीशू के तत्वनी पर्माण्विय त्रिज्या अथ्वा कद एमा असर कारत परिबढ तरीके एक बीजाती विरुद्ध होय एवा अबे परिबढो छे टिटी एल फोर नी अंदर पर्माणमिय त्रिज्या अत्वा पर्माणमिय कदने असर करनारा परिबढो एमा पण आबन्ने नो उल्लेक छे बन्ने पैकी सापेक्षमा जेनी तीवरता अत्वा तो जेनी प्रबलता वदू तेने अनुरूप तत्वनी पर्माणमिय त्रिज्या एवर्तनुक दर्शाव शे जेमके स्केंडियम थी टिटेनियम टिटेनियम थी वेनेडियम वेनेडियम थी क्रोमियम क्रोमियम थी मेंगेनिस एलेके स्केंडियम थी मेंगेनिस सुधिना पांच तत्वो माटे एटलेके आवर्तमा डाबी थी जम्नी तरप जैए तेम असरकारक केंद्रिय विजबार ए इस्क्रिनिंग असरनी सापेक्षे वदुप्रबलता धरावे छे। अवे असरकारक केंद्रीय विजबार जो वदुप्रबलता धरावे तो केंद्र इलेक्ट्रोनने पूतानी तरफ वदुप्रबलताथी आकर्षे। अने जो केंद्र इलेक्ट्रोन ने पोतानी तरफ वधू प्रबलता थी आ करशे तो कक्षा ओनू संकोचन थाय छे अने एना लिधे पर्माणिय त्रिज्या एक्रमस घटे छे जेने आपणे नियमित वलन कई सु एतले आपणे एहीं लख्यू छे कि आ पांच तत्व माटे न स्क्रीनिंग असर ए बन्ने नी प्रबलता लगभग समान जोवा मळे छे अने आवी लगभग समान प्रबलता ने कारणे कक्षकोनू संकोचन अटके छे पर्माणू क्रमांक वधे छे केंद्रमा प्रोटोन नी संख्या कक्षामा इलेक्टोन नी संख्या पण वधे छे पर संकोचन जे थतु हतु ए मेंगे नी सुधी थयू पन आ तत्व मा ए संकोचन थयू नहीं अने परिणा में आ त्रणे तत्व नी पर्माण मियं त्रिजिया आत्वा पर्माणू कद ए लगभग समान रहे छे जे अनियमित वलन छे आगल वधिये तो कौपर ने जिंक ए बन्ने संदर्ब मा तो कौपर नी सापेक्ष जिंक नू कद वधे छे एटले के पर्माण मियं त्रिज्या वधे छे तो एना माटेनू कारण अहीं दर्शावेलू छे के असरकारक केंद्रिय विजबार अने स्क्रीनिंग असर आ बन्ने परिबलो पैकी असरकारक केंद्रिय स्क्रीनिंग असर नी प्रबलता ए उपरवट होवा थी कक्षको नू संकोचन ए विरुद्ध वर्तनूक दर्शावे छे अर्थ के कक्षको नू संकोचन थतू नती परण्तू कक्षको ए विश्ट्रूत थाई छे एटले के कोपर नी सापेक्षे जीनक नू कद अत्वा पर्मानिय त्रिज्या एवधे छे टुंक मा आ पांच तत्वो माटे परमाणमिय त्रीजिया अत्वा कद निजे वर्तनुक छे एने आपड़े अनियमित वलन अत्वा अनियमित वर्तनुक तरीके दर्सावी शक्ये छिये त्यार पची बीजू टाइटल छे लेंथे नाइड संकोचन अत्वा लेंथे नोइड संकोचन वित्यार्थी मित्रों आपणे यू जानिये छे के 6S अन्ये पची 4F अन्ये पची 5D अन्ये पची 6P तो आ 4F स्रेणी जे छे ए 4F स्रेणी ए लेंथे नाइड स्रेणी छे आपणे आवर्त कोष्टक मां जोईशू तो निचे ना भागे अलग थी 4F स्रेणी अन्ये 5F स्रेणी एटले के F विभाब ए दर्शावा मायवो छे परन्तु तेना तत्वो नुस्थान तो 4F स्रेणी ना तत्वो नुस्थान ए 6 एतले के N बराबर 6 छट्ठा आवर्त मां छे ए विरीते N बराबर 7 एतले के 7 मां आवर्त मां 5F स्रेणी ना तत्वो नुस्थान छे तो आपने ए बाबत स्पष्ट करी दैशू के 6 आवर्त अने 7 आवर्त ए प्रमाण मा अती लामभा आवर्त छे जेनी चर्चा पन आपने TTL2 अने TTL3 मा करेली छे CTL2 नी अंदर खास अपने आ चर्चा करेली जहे छट्थो आवर्द अने सातमों आवर्द, सातमों आवर्द अपूरण अर्धवा अधूरों आ वर्ध छे, जहारे छट्थो आवर्ध, ए अति लामब्व आवर्ध चे, अनि अति लामबा आवर्ध मां आजे फोरेप स्रेणी गतुल्स-आत नावाय दसमेल स्चाहिता रहातेश वंधर्ग घ्णियों क्ली से कयं अरा पील्हं समेलाव विक लेनोरोल आतें वह हैं 60 द सब्सें चाहिता ये बाबत तमें या थी पण जोई शको जो, जेम के 6s एटले के बाहेतम कक्षानों क्रम n बराबर 6 छे, पन जेवा n बराबर 6 एटले के बाहेतम कक्षाना s कक्षक मां बे इलेक्ट्रोन पून थाए, अने त्यार बाद 5d1 मां एक इलेक्ट्रोन बराए, अत्वा 5d खाली एटले के 4F कक्षक मां इलेक्ट्रोन दाखल थवानू सरू थाए, छे, तो विद्यार्थी मित्रों आपड़े यह जाणिये छे, के n बराबर 4, n बराबर 5, n बराबर 6, तो n बराबर 6 जे कक्षा छे, एक n रती सापेक्ष मां दूर छे, n बराबर 4 कक्षा, एटले के मुख एमां जारे फोरेब कक्षक मां इलेक्ट्रोन दाखल थवानी सरू आद थाए, तो ए बाहेतम कक्षा नी सापेक्षे, अंदर नी कक्षा मां, एटले के केंद्र थी नजीक नी कक्षा मां, लख्यू छे सापेक्ष मां केंद्र थी नजीक नी कक्षा मां, इलेक्ट्रोन उमे उमेराता जाए छे आवे केंद्र ती नजीकनी कख्षामा जो इलेक्टरौं उमेराता हौय तो आकर्षन वधुने वधु प्रबल बने छे आस्थिती मा अंदर नी कख्षाओ संको जाए तो त्यार पछी नी एटले के अनूक्रमे आवती कख्षाओ एपन संको जाए छे तो लख्यु छे परिणा में सामान्य स््थिती नी सापेक जै आ वर्त मां डाबी थी जमनी तरब जाईए तो असरकार केंद्रिय विजभार ये सापेक्श मा वधू ओ और स्क्रिनिंग असर सापेक्श मां से ओ चिओ पई नामे सामान्य स्थिती नी सापेक्षे लेंथेनाइड स्रेणी ना तत्व मां केंद्र प्रत्य ना आकर्षन मां वधारे पड़तो वधारो थवाथी कदमा सवीसेस घटाडो थाई अने कदमा थतो आवो सवीसेस घटाडो ए लेंथेनाइड संकोचन तरीके ओल खाई छे लगिर जे स्रेणी ना सभ्यो एटले के लेंथेनाइड स्रेणी ना सभ्यो एटले के तत्व ना कदमा आ प्रकारे थता सवीसेस घटाडा एटले के संकोचन ने लेंथेनाइड संकोचन कहे छे विद्यात्य मित्रों आजे तत्वो ना कदमा जे घटाडों धाई छे ए घटाडों ए अनेक्सपेक्टेड एटले के धार्णा करता पण वधारे पड़तों घटाडों छे अने तेथी तेने विशेश ना मापा माव्यू छे लेंथे नाइड संको चन एटले विधान लख्यू छे के श्रेणी ना एटले के लेंथे नाइड स्रेणी ना सभ्यो एटले के तत्वो ना कदमा आ प्रकारे थता संको चन ने लेंथे नाइड संको चन का हे छे आव प्रांत नीचे मुझबनी अनियम इत्ता पण ध्यानमा राग्वी जरूरी छे जिमके पहला लख कदमा तो पर्माणिया त्रीज्या ए सोडियम नी पर्माणिया त्रीज्या करता नानू छे परन्तु सोडियम नी पर्माणिया त्रीज्या ए आर्गन करता नानी छे तो क्लोरीन ने सोडियम नी पर्माणिया त्रीज्या वच्चे जे सबन छे ए नियमित वलन छे परन्तु आवर्त त्रण जेनो प्रथम सप्य सोडियम छे समु एक तम्हें आवर्त कोष्टक माँ जोई शको छो के समु एक माँ आवर्त त्रण नो प्रथम सप्या सोडियम छे एज आवर्त मां जम्नी बाजु जेए एतले समु सत्तर औने त्यार बाज समु अधार तो समु सत्तर मां तत्व छे क्लोरिन औने समु अधार मां तत्व छे आरगन तो सामाण्यवलण आवू छे क्या आवर्तमाँ ाह्बीथी जमनी तरब जाओ इन तत्वोना पर्माणू पर्माणु प्रमांकवते एनी साथे साथे दित लुनी टरinea कटे तो सोडियं observe पर्माण इसा थे लुकल आवी थी जमनी तरब जाओ एम तत्वोना पर्माणू क्रमांगवते एनी साथे साथे पर्माणिये त्रीज्या कटे तो सोडियम नी पर्माणिये त्रीज्या एक लोरीन करता मोटी छोए तो ए नियमित वलन छे तो अहीं आर्गन्नी पर्माणिये त्रीज्या सूडियम करता मोटी आती छे अर्थ के आनियमित वलन छे ए ज़ी ते कौपर ए यू एटले गोल्ड ए जी एटले सिल्वर तो विध्यार जी मित्रो समु आम जो ये तो समु अग्याराने डी वी भागमा नौमो समु तो समु अग्यारना तत्वो छे एमां कॉपर एजी अने एउ आरिते छे तमें आवर्द कोश्टक मां जो ले जो कि कोपर समुमा कॉपर पछी एजी आउसे पछी एउ आउसे तो स्वाभाव क्छे कि समुमा उपर थी नीचे तरप पर्माण येत्री जया वज से तो कोपर थी ऐग औने ऐऊ बन्ने नी पर्माण मियथिजया मोटी होई जहे, तो कोपर थी ऐऊ अने ऐग फिल्जया मोटी ट्रिज्या मोटी आपी छे तो ये अनियमित वलन छे तो आवी कोई अनियमित बाबतो जे छे एने पर ध्याणमा राथफी जरूरी छे त्यार पछी नो अगत्य नो अथ्वा मुख्य टोपिक छे आएंइकरन उर्जा अथ्वा आएंइकरन एंथाल पी जेनी संग्न्याचे Δ डिल्टा ही जेनी संग्या छे डिल्टा ही आई सव प्रथम आपणे आयनी करण एंथाल्पी नी व्याख्याने ध्यान मा लई शुँ विद्यार्थिमित्रो उर्जा अने एंथाल्पी तो उर्जा सब्द थी आपने परीचीच छी है परतु अवे साइंस मां केमेस्ट्री ले वाले उर्जा नों पर्याए इंथाल्पी छे लेके ऊर्जा सब्द लगपगों छो अप्राइशे एंथाल्पी सब्द वत्धरर अप्राइशे उसमां गति सास्त्र नामनूनू एक चैप्टटर आउसे भणवा मान जेनी अंद्र उल्लेक करेलो छे के उर्जाने बदले ए एक मोल इलेक्ट्रोन दूर करी ने एक मोल वायरूप धन आयनो बनाववा माटे ने जरूरी निवनत्तम उर्जाने ते तत्वनी आयनीकण इन्थाल्पी कहे छे। वित्यार्थि मित्रों हूं खूब भार पुर्वक कहुँछू के व्याख्या माँ जिटला पण सब्दों छे। ये बध्धाज सब्दों अगत्यना छे। बध्धाज सब्दों नी पोतानी महत्वता छे। अर्थ के एकपण सब्दों ने व्याख्या समझती वखते, बोलती वखते अत्वा व्याख्याने क्याक उप्योग मा लेती वखते, लागू पारती वखते। एकपण सब्दों ने आपणे चूकी जवा जोईये नही। आज ए सब्दों छे, ए सब्दों आपणने अन्य केटला टोपिक ने लगती बाबतों समझवामा पण अति उप्योगी निवडे छे। लख्यू छे ए प्रमाणे दाखला तरीके हूं कौपर ने विचार। तो कौपर परमाणू एक उलेक्टरोन पन घुमावी शके छे, अने बे उलेक्ट्रोन पन घुमावी शके छे परतु अहीं जे वाद थे रही छे, इमा कौपर जे वास्तवमा घन पदार छे, अथ्वा तो घन धातु छे परन्तु आईनी करण उर्जा त्यारेज लागू पड़े अथ्वा त्यारेज विचारवा मा आवे के ज्यारे कौपर पर्माणू पोते वायू स्वरूप मा होई एक मोल वायू रूप तटस्थ पर्माणू ओ माथी एक मोल इलेक्ट्रोन ने दूर करवाना एकले के अलग करवाना अने जे बाकी रहू ए रहो धन आयन एपन प्लस वन विचपारित अने ए धन आयन छे एपन पाछो वायू स्वरूप नोज होई तो आ प्रकार नी प्रक्रिया माटे जे उर्जा नी जरूर पड़े ते उर्जा ने कोपर नी आयनी करण एंथाल्पी के वायू जो कोपर बे इलेक्ट्रोन गुमावी शक्तो होई तो प्रथम इलेक्ट्रोन गुमावी अने प्रथम आयनी करण एंथाल्पी के वायू अने त्यार बाद आ जे Cu प्लस आयन छे ए बिजो एलेक्ट्रोन गुमावी एटले के बिजो एक एलेक्ट्रोन गुमावी अने प्लस टू विजभारीत आयन बने तो जे उर्जा नी जरूर पड़े ए डेल्टा एच आय टू के वासे दितिया आयनी करण एंथाल्पी परन्तु जे सब्दो लख्या छे ए सब्दो ने वलगी रहवू जरूरी छे एक मोल आ प्रक्रियानी तत्वयोगमिती विचारिये तो आनो सहगुणक एक के वाई आनो सहगुणक एक के वाई आनो सहगुणक पन एक के वाई अने मोल संदर्व मा अत्वा मोल संकल्पना ने अनुरूप प्रक्रियानी तत्वयोगमिती ने समझाविए तो एक मोल कोपर वायूरूप कोपर परमाणू एक मोल इलेक्ट्रोन गुमावी ने एक मोल वायूरूप Cu प्लस आयनमा रुपांतरी थया ए प्रमाणे आ प्रक्रियाने आपने दर्शावी शक्ये अत्वा बोली शक्ये अवे आपने एवू जानिये छिए के इलेक्ट्रोन ने केंद्र साथे आकर्षन होए औने आ आकर्षन ना विरुद मा इलेक्ट्रोन ने जो कक्षा माथी दूर करवो होए तो आ आकर्षन ने त तोडवा माटे बाहर्थी उर्जा पी पड़े कहवानों अर्थ एकलो छे के आयनी करण एकले के इलेक्ट्रोन ने दूर करवानी जे घटना छे ए घटना उसमा सोषक घटना छे अर्थ के आयनी करण एन्थाल्पी नू मुल्य अम्मेशाद धन होई आब आबत आपने ध्यानमा राखी सो उसमा सोषक एकले डिल्टा एज नू मुल्य तन होई उसमा शेपक तो डिल्टा एज नू मुल्य रून होई एटले के डिल्टा एज नू रून मुल्य होई तो समझवानू उसमा शेपक प्रक्रिया छे डिल्टा एज नू धन मुल्य होई तो समझवानू उसमा सोषक प्रक्रिया छे अपने फरीती समझे लईशू केंद्र साथे इलेक्ट्रोन अम्मेशा आकर्षन धरावतो होई छे अन्य आवा इलेक्ट्रोन ने जो दूर करवो होई तो ए आकर्षन ने तोडवू पड़े औने ए आकर्षन ने तोडवा माटे उर्जा आपफी पड़े एना थी विरुद ज दूर करवा नी वात्छे इलेक्ट्रोन दूर धृतसे तोज दनायन बनचे एक म्मोल वयूरूप तकर्षत पर्माणू हो माथी एक मोल इलेक्ट्रोन दूर करी ने, एक मोल वायूरूप तटस्त पर्माणू माथी, एक मोल इलेक्ट्रोन दूर करी ने, एक मोल वायूरूप दनायन बनवा माटे, नी जरुरी न्युन्नतम उर्जाने, न्युन्नतम एटले ओछा मोची, उर्जाने ते तत्वनी आयनी करण एंथाल्पी कहे छे आयनी करण एंथाल्पी ए तत्वनो मात्रात्म गुण धर्म छे तेथी तेनो एकम किलो जूल प्रती मोल थसे विध्यार्थी मित्रों एंथाल्पी एत्वा उर्जानो एकम जूल किलो जूल केलरी किलो केलरी पण मात्रात्म गुण धर्मनो अर्थेवो थाए के जेते परमाणू ना जधा साथे ए सबंधरावे छे जथो एटले मात्रा जथा साथे सबंधित होई एवो गुणदर्म एटले मात्रात्मक गुणदर्म अन्ने तेथी तेवा गुणदर्मनु मुल्य दर्सावतो एकम ए प्रती मोल एकम होई छे विग्यार्ति मित्रो आज ए बाबत छे ओरली केवा मावी छे परन्तु ए घणी जग्या एक कामनी छे उप्योगी छे उश्मा गती सास्त्र चेप्टर नी अंदर पण एनो उल्लेख छे के मात्रात्मक गुणदर्म होई तो ए गुणदर्मना मुल्यो ए अम्मेसा प्रती मोल एक कम्थी दर्शावा जोईए सो धेट के आईनी कले एंथाल्पी व्याख्यानी अंदर आज आपने लेए छे के एक मोल वायुरूप तटस परमाणुव मा थी फरीथी पाचु एक मोल एलेक्ट्रोन दूर करीने फरीथी पाचु एक मोल वायुरूप तहना एनो बनवा मा आटे एक एक मोल नो वुल्लेक वारम वार करवा मावयो छे एनो मतलब जथा साथे सबंधित गुणधर्म छे अने तेथी तेनो मुल्य फक्त उर्जाना मुल्य सुरे उर्जाना एकम्थी नहीं परन्तु एमा मात्रात्म गुणधर्म स्पष्ट थाए एवो एक प्रती मोल इकम्पण दर्षा वो जरूरी छे आयनी करण घटना अम्मेशा उसमा सोशक घटना छे अपने दर्षा विव के इलेक्ट्रोन ने दूर करवा एकले आयनी करण अने इलेक्ट्रोन ने दूर करवा माटे उर्जा आपपीज पड़े एकले उसमा सोशक घटना छे अने उसमा दण हसे त्यार बाद लखू छे उंदा एटले के निस्क्रीड वाईवोनी बाहितम कक्षको इलेक्टठों incapable बराईली होवा थी आवा इलेक्ट्रों नी स्थाईता महत्तम होई छे आवी महत्तम स्थाईता DARAता इलेक्ट्रोने दूर करा माटे वधूर जापी पड़े ले लख्यु जे पईणामे निस्क्रिय तत्वोनी प्रथम आयनी कण इन्थाल्पी ना मुल्यो सापेक्ष्मा साउथी मुचा होई छे आनेक्सकेक्टेड ए मुल्यो घंशा होई छे कारण के ए सम्रुत्त इलेक्ट्रोन दॉचा और कर से आल्केली दॉत तत्वो्या पहिं प्रथम आने सम्रूत्य इलेक्ट्रों डर्चंप येन अल्कली दातु तत्व ना प्रथम आयनिकण स Этот Ugly मेंुधियनिस्यमugene अनूवर्ति निस्क्रियेा तत्व करता पन वतु होई दाथला तरीके आपड़े सोडियम अन्ने नियोन तो नियोन जेड बराबर दस इलेक्ट्रोन रचना बे आँठ शोडियम जेड बराबर अग्यार इलेक्ट्रोन रचना बे आठ एक अवै आपड़े जाणिये छी हमना लखईू अथवा समझाव हुए प्रमाणे कि निश्क्रियवाईवनी इलेक्ट्रोन रचना सवरूलत्य इलेक्ट्रोन रचना छे एट मिअ भाय्येतम कपuten्षोक इलेक्ट्रोनती पुर्ण अने एवा इलेक्ट्रोन नी स्थाई ता महत्तम होई छे अने तेथी एवा इलेक्ट्रोन ने दूर करवा माटे खुबज वधू उर्जा आप्ती पड़े छे लेके नियोन नी प्रथम आयनी कड़े इंथाल्पी जे छे ए खुबज मोटी होशे हवे हुँ सोडियम माटे वीचारू तो सोडियम छे एमाथी एक इलेक्ट्रोन दूर थो एटले एने प्लस बन से हवे समझो के हुँ एने प्लस माथी एक इलेक्ट्रोन दूर करू वास्तोमाँ एने प्लस बन्यो एमाँ इलेक्ट्रोन नी संख्या 10 हसे वह इलेक्ट्रोन नी संघ्या 10 थाइ एक र게요 अज़े और कवड़त कि अलेक्ट्रोण त्है Representing सथिती अल्य और कर्या अभर्णफॉज beige je Vermont そंधीनला फ्राप्टी संद्य। नीय थीकले संद्य निकारन हुआ मट्हीं संद्य। तो एनु कारण सुचे, तो नियोन ना केंद्र माँ 10 प्रोटोन छे, अने कक्षा माँ 10 इलेक्टोन छे, तो प्रती इलेक्टोन केंद्रनु आकर्षण छे, एक प्रोटोन नुथासे, जारे एने प्लस माँ सुथासे, तो एने प्लस माँ प्रोटोन नी संख्या अग्यार छे गांके एनो पर्मनुक्रमांक सहां प्रेक्टरोंक्त। एक प्रोटोन नुँ आकर्शन होई अनि एवा इलेक्ट्रोन ने दूर करवा माटे नी उर्जावी चारिये तो स्वापाविक छे के आनी सापेक्षे अहीं वधारे उर्जावी पड़े अनि तेथी आपने एहीं लख्यु छे क्या आलकली धातु एकले के सूर्यम धातु पो उर्जाचे ए प्रथम आयनिकण एन्थाल्पी तो ए प्रथम आयनिकण एन्थाल्पी ना मुल्यो ए सवथी नीचा होए छे परन्तु जो आवे दिती आयनिकण एन्थाल्पी ने विचारवा मा आवे तो दिती आयनिकण एन्थाल्पी ना मुल्यो सापेक्षमा अनुवर् अप्ति निष्क्रीय तत्वा करता पन वदु हुए छे। एल के नीयोन नी प्रथम आयनीकण एन्थाल्पीनु जे मुल्य होई एना करता पन ENA प्लस माधी उलेक्टोन दूर करवा माटे आपपी पड़ती उirmजा एलम्येकर सोैंके शोडियम नी दीती आयनीकण आनि वृत्ती थि विरुथ जो एमा थी सवफितोस्ति पario with Park पी-ख्रम उसेध्य राखोईं कड़ी र शॉत्व सेथ कुछी हो ए दलाखोईअं शापेक्ष्मा वतु होई और निस्क्रिया तत्वनी आईनी कणण इन्थाल्पी सापेक्ष्मा साउथी वतु होई छे आएक सामान्यक रम छे प्रत्थम धीति और तुरती आईनी कण इन्थाल्पी ना मुल्यों विध्याति मित्रों आम तो NCRT बोर्ड लेवले पन तमें क् प्रतम आयनिकर्व करवा माटी जे उर्जापी पड़े प्रतम आयनिकर्वा सब्सक्राइब तो लखिए एक जेत्थ परमालुनी सापेक शे ते मांत आयन गया गाना बातो एक डरहे प्रतमालुनीकर्णी अगु़े अधिए तम सूडियू में ने जोगोँ अन्ने स्सेह एने प्लस ने जोगोँ तो असरकारक केंड्रिय विजभर तरीके आपणिए विचारी है 얼ते प्रती एलेक्टोन लातता प्रोटोन संअ onगर्चन में अ करशारी है तो ये प्रोटोन नी संख्या छे एने ज आपड़े असरकारक केंद्री विजबार तरीके ज़स्ट विचारी लिए समझवा माटे तो सोडियम नी सापेक्षे एने प्लस माँ प्रती इलेक्ट्रोन आकर्षन दरावता प्रोटोन नी संख्या वदू छे तो आपने हम कही शक्ये कि असरकारक केंद्री विजबार वदू छे तो लख्यू छे एककज तत्वना तटस्थ पर्माणू नी सापेक्षे तेमाथी ब संख्यू प्लस लौड़ येनी सापेक्षे सी जू टू प्लस लौड़ तो कू П्लस नी सापेक्षे सी जू टू प्लस एनो असर कारक केंद्री विजबार वदू होई असर कारक केंद्र्यव विजबार वदू हो य तो इलेक्ट्रोन केंद्र साथे वधू प्रबढता थी जकडाएलो, एटले क्या आकरशा एलो रहे चे, आविधान अपने टीटील 2 बादु पने बणी चुक्या छिये कि असर कारक खेंद्री वेज बार वदू होई तो इलेक्ट्रोन केंद्र साथे वदू प्रबळता थी आकरशाई छे आना थी वीरुत विदान पण आपणे टीटी एलेक्ल्थी मा भणिया छिए के स्क्रीनिंग असर वदू होई तो बाहेतम गक्षानों इलेक्ट्रोन केंद्र साथे निर्बढ ताथी आकर्षायलो होई छे तेथी आवा इलेक्ट्रोन ने एटले के केंद्र साथे प्रबलता थी चकड़ा एला इलेक्ट्रोन ने दूर करवा माटे सापेक्ष मा वदू उर्जा आपी पड़े छे तो लखियो छे आम एकंज तत्व माटे प्रथम नी सापेक्षे दीतिय तेमाज दीतिय नी सापेक्षे तुरुतिय आयनीकण एन्थाल्पी ना मुल्यो क्रमस वतु होई छे एटले के एककज तत्व माटे डेल्टा एज आयनीकण एन्थाल्पी लेतले स्टेन डिएलटा HI2 येयतले के देलटा ही3 येतले के तुरुतिय करने अन्य हे जह Train ત્યાર પછીનું મહતવાનું ટાઇટલ જે MCQ સોલ કરવા માટે ખુબ જ ઉપ્યોગી છે આમ તો લેક્ચર ના તમામ મુદાઓ એ MCQ સોલીશન માટે ખુબ જ અગત્ય નાજ છે પરંતુ આમ જે ટાઇટલ છે એને ખાસ ધ્યાનમાં રાખું જરુરી છે આયની કણે એન્થાલ્પી ચલે છે વનપણ પરમાણુ કદ જકડા એલો હશે એવા એલેક્ટ્ર્ણને દૂર કરવા માટે વધુ ઉર્જાપી પડશે એલેકે આયની કણે એંથાલ્પી ઉછી હોઈ સક્રીનીંગ અસર વધુ તો આયની કણે એંથાલ્પી ઉછી ચોથા નંબરે છે કોઈ એકજ કખ્ષા એલેકે મુખ્ય કોંટમાંંક ન મીયત હોય તો એકજ કખ્ષા થસે જનકે એન બરાબર ચાર વી ચારવા માવે તો કોથી કખ્ષા કોઈ એકજ કખ્ષા ની જુદી કખ્ષા કો એસ પ ડી અને એફ ના ઇલેક્ટ્રણ માટે વિદ્યાથી મિત્રો આ ચાર નંબરનો જે મુદ્દો છે એક ખુબજ અગત્ય નો છે એને સમજવા માટે આ માહીતી ખુબ જા ગત્ય ની છે તો ફરીથી કક્ષા ની જુદી કક્ષા ની જુદી કક્ષકો ફોરેસ ફોર્પી ફોડી અને ફોરેફ તો ફોરેસ નો ઇલેક્ટ્ર્ણ દૂર કરવા માટે એ મહત્તમ ઉર્જા આપી પ ફોરેફ ના ઇલેક્ટ્રોન ને ખુબ જ ઓછી ઉર્જા દ્વારા દૂર કરી શકાશે આ બાબતને આપણે કક્ષક્ણી કરેક્ષમાં દૂર છે એટલે ના ઇલેક્ટ્રોન કેંદ્ર થી એટલા એસ ની સાપેક્ષે એટલી પ્રબળતાથી એવીતે ફોડી ના ઇલેક્ટ્રોન સાપેક્ષમાં ફોર એસ ને ફોર્પી થી પણ દૂર છે અને સૌથી દૂર એફ્ર એ ફોર્ફ ના ઇલેક્ટ્રોન સે તો આપણે સમજી શકે છે કે ફોર્ફ ના ઇલેક્ટોન ઉપર કેંદ્ર નુઆ ફોર્ફ ના ઇલેક્ટોન ઉપર કેંદ્ર નુઆ આકર્શન સૌથી નબળુવાશે ફોડી ના ઇલેક્ટોન ઉપર નાહ્ય નીક્ય ની નમાંથુ ની નાહેક્ટોન ની ની નીક્રંજને નહ્થય ની નીક્વાંજ્થન નીક્ર ની ની अजिए प्रमाने 4D , ऑर्जा A 5-ब नेलेक्ट्रों आले झाइडिआड है विध्वार्टी में तो प्रकारनी 3 कव शको ॥ तो ए समान उर्जा थरावती होई जे माटे एने डी जनरेट कक्षको के बाए विरीते डी प्रकारनी 5 कक्षको ए समान उर्जा थरावती होई जे माटे एने डी जनरेट कक्षको के बाए ए प्रकारनी 7 कक्षको तो ए पण डी जनरेट कक्षको के बाए कारणके एने उर्जा स समानों छे, उर्जा नक्की करवा माटे n प्लस l नो नियम छे, आपने ख्याल छे, धारो के हूं 4p कक्षक माटे विचारवा, तो 4p कक्षक माँ 4px, 4py, औने 4pz, आवी 3 कक्षको छे, परांतु 4p नी कोई पन कक्षक असे, n प्लस l नो मुल्य विचारवा माँ आवे, तो n ब 9th से, इतले कूल 5 थसे, एतले for px होय, for py होय,ि for З होय, n प्लस l नो मुल्य विचारवा माटे 5 छे, एतले आच रने 3 कक्षको नियुर्जा समान थसे, औने तेथी आच रने 3 कक्षको ने, degenerate कक्षको शे के वाई, आज प्रमाने, d प्रकारनी 5 कक्षको, f प्रकारनी 7 कक्ष तो पूर्ण बरायली डी जनरेट कप शको एले P6, D10, F14, तेमाज अर्ध पूर्ण बरायली डी जनरेट कप शको, P3, D5, F7, निस्थाईता सापेक्ष मा वदू हो वा थी, विध्याथिमित्रो आ बाबत पन आपड़े पर्माण ये बंधान चेप्टर नी अंदर भणी चु विध्यार्थमित्रो दात्विय गुण नं अर्थ थाए इलेक्टरो गुमावनी रूर्थी वाळो गुण जे नी वरुत्ति इलेक्ट्रोन गुमावा नी वदू एमा थी इलेक्ट्रोन ने दूर करवा माठे जरूरी उर्जा ए ओची जुह होई काण के एनी व्रुतिच छे इलेक्ट्रोन गुमावानी एतले शरल ताथी इलेक्ट्रोन गुमावसे जे पोते इलेक्ट्रोन गुमावसे ए पोतानू ओक्सिडेशन करसे पण जे पदार्थने इलेक्ट्रोन आपसे ए पदार्थनू रिडक्षन थसे एतले धात्विय गुण धरावतो पदार्ध एपोते रिडक्षन करता पण गुणु धरावे छे एकले आयनीकरण एंथालपी चले छे वन पन धात्विय गुणु अथवा आयनीकरण एंथालपी चले छे वन पन रिडक्षन करता गुणु तेमाज आयनीकरण एंथालपी चले छे अधात्विय गु ते रिडक्षन अनु भवे अने बीजानु ओक्सिलेशन करे एटले एनो गुण दर्मा ओक्सिलेशन करता गुण पन कहवाए तो ए संदर्भ में आपड़े विचारिए तो अ धात्व तत्व निवरुत्ती इलेक्ट्रोन मिलवानी छे अने एना थी विरुद जो एमा थी इल थाल्पी वदू सात्मा नंबरे छे आयनी कण इन्थाल्पी चले चे वनपोन प्रकास क्रिया सिलता विध्यार्थी मित्रो आपड़े एवु जानिये छिए चेप्टर टू परमाणिये बंधारण अने एमा फोटो इलेट्रिक असर अलबर्ट आइनस्टाइन्हें आसर नोँ अभ्यास करे लू के धातुनी सपाटी पर प्रकास आपाध्थवा थी इलेक्टरोन मुक्त थाए तो विधिया की मित्रो आईलेक्टरोन जैते धातु परमाणुनी बाहतम कख्षा नोज इलेक्टरोन होई परन्तु प्रकास आपना पात्थवा थी जो ए वे दूर थतो होए तो एवी जे लाक्षनिक्ता छे एने प्रकास क्रिया सिल्ता कहे algorithms आवी लाक्षनिक्ता जी एम वदू एम इलेक्टरन दूर थवानी शरालता वदू एवआ एलेक्टरन Doesn't दूर करवा माटे आपपी पड़ती उर्जा ए ओची होई एटले प्रकास क्रिया सिलता वधु होई तो आयनी करण इंथाल्पी ओची होई आठमा नम्रेज आयनी करण इंथाल्पी चले छे वन पुन आयनी अस्वभाव नो मतलब थाय आयन बनवानी वृद्ति नो श्वभाव तो वित्यार्थी मित्रो आपडे धातू तत्व माटे विचार ये तो धातू तत्व सरल ताथी इलेक्ट्रोन गुमावी औने आयन बने प्रबल चे तेमाज आइनीकण इंथालपी चले छे सरसन्योंजक्स्वभाव तो गितियारति मित्रों अधातू तत्व माँ सरसन्योंजक्स्वबाव वदू होई छे जिमके धातू तत्वो छे ए फक्त आइनीय अथवा धात्विय बंद बनावी शके छे परन्तु धातु तत्वो सरसयोजक बन नथी बना विशकता एज प्रकारे अधातु तत्वो सरसयोजक बन बना वे परन्तु तेमा ध्रूबी अता होवा नेकानने ते आयन स्वरूपे अस्तित्व धरालता होई छे अर्थ के अ धातु तत्वो मां सहसनोजक स्वभा वधू होई छे अने तेथी अ धातु तत्वो ना आयनिकलन एंथाल्पी ना मुल्यो वधू होई छे नवमा नम्बरेचे आयनिकलन एंथाल्पी चले छे वन अपन ओक्साइड नो बेजिक स्वभाव तो विद्यार्थिमीत्रों सामाने ते धातु तत्वो ना ओक्साइड ए बेजिक होई छे अने धातु तत्वो ना ओक्साइड नो बेजिक स्वभाव जेटलो वधू एम धातु गुण वधू प्रबढ होई छे अने तेथी अयनिकलन एंथाल्पी नो मुल्यो ओचू होई छ अने ते संदर मां आपने एही लख्यो छे के ओक्साइड नो बेजिक स्वभाव जेटलो वधू एटली आयनिकलन एंथाल्पी ए ओछे तो आ ओक्साइड सेयो जनो कोना तो जेते तत्व ना ओक्साइड सेयो जनो नो बेजिक स्वभाव ए जेटलो वधू तेतली ते दसमा नंबरे जे छे एमा आपणे बे बाबतों नो उल्ले करियो छे समूह मा अने आवर्त मा तो समूह मा आपणे जोईए कि समूह मा उपर्थी नीचे तरब जता विद्यार्थी मित्रों आपणे लेक्चर नीचे तरब जाओ तो तत्वोना पर्माणुक्रमांग ए वधे दाबीथी जमर्णी तरब जाओ तत्वोना पर्मांग वधे जोगता वे प्रकास क्रिया सिल्ता वच जोब्यास अने ओक्साइड नो बेजिक स्वभाव पन वच्छे आ बद्धूज जे वधे छे ए बद्धूज आयनी कण इन्थाल्पी साथे व्यस्त चलन माझे तमें जोई शको छो तो फरीथी के समुमा उपर्थी नीचे तरब जता तत्वो ना परमाणू क्रमांक वधे तेम तात्व अधात्विय गुण वधे रिडक्षन करता नो स्वभाव वधे प्रकास क्रिया सिल्ता वधे आयनी अस्वभाव वधे ओक्साइड नो बेजिक स्वभाव वधे अन आ बद्धू वधे तो तत्वो नी आयनी कण इन्थाल्पी ना मुल्यो घटे ये जरीते आवर्त मां डा तमें जोई शको झो अन्य तेथी अनूक्रमें तत्वो नी आयनी कण इन्थाल्पी ना मुल्यो घटे आवर्त मां डाबी ती तमणी तर्प जल्पी ना मुल्यो घटे ये विद्यार्थी मित्रो जो तमने आ वीडियो लेक्चर गम्यों होए तो लाइक आप जो शेर करजो अने सब्सक्राइब पन करजो अगावना लेक्चर नू रीजन अने पाठ्य पुस्तक नू वांचन करता रेजो आ लेक्चर अंगे कोई पन डिफिकल्टी होए तो मुने वाट्सअप करी शकाए आभार फरी मलीशू नवा वीडियो लेक्चर मा